आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूँगी सुपर टेस्टी छोले की रेसिपी। ढाबा और रेस्टोरेंट से बढ़िया छोले घर में बनेंगे, यकीन मानिए, जो खाएँगे सब तारीफ़ करेंगे, सबको पसंद आएगा, इतना बढ़िया छोला है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रीति और Nutriveggies चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आती है तो एक लाइक तो बनता है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिया है मैंने 300 ग्राम छोले, मीडियम साइज़ के छोले लिए हैं, जिसे रात भर के लिए भिगो करके मैंने रख दिया था। अभी छोले अच्छे से फूल गए हैं। पानी को निकाल देंगे और छोले को डाल देंगे प्रेशर कुकर में। अब डाल देंगे इसमें पानी। जितने छोले हैं उसके दो इंच ऊपर इसमें पानी डाल लेंगे। उंगली से नाप करके देख लेंगे, सही अंदाज़ा इस तरीके से पता चल जाएगा। दो इंच ऊपर मैंने पानी डाला है। एक छोटा चम्मच नमक डाल लेंगे और वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। चुटकी बराबर यहाँ पर मीठा सोडा मैंने डाला है। इससे क्या होगा, घंटों का काम मिनटों में होगा। पंद्रह से बीस मिनट में छोले उबल जाएँगे। यहाँ पर कुछ मैंने खड़े मसाले लिए हैं। लौंग लिया है, एक स्टार फूल, तीन छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा, छः से सात लौंग ले लेना। अब क्या करेंगे, एक इस तरीके का कॉटन का कपड़ा ले लीजिए। इसमें सारे मसाले को डाल देंगे। इलायची का मुंह एक तरफ से खोल देना और एक छोटा चम्मच इसमें चाय की पत्ती डाली है मैंने, ताकि छोले में कलर बढ़िया सा आ सके। अब सबको बीच में करके इस तरीके से अच्छी सी एक गठरी बना देंगे, जिससे कि हम छोले के अंदर डालें तो ये गठरी खुले नहीं, सारे फ्लेवर और कलर छोले के अंदर मिक्स हो जाए, पर ये जो रफ पार्टिकल बचेंगे मसाले के इसी के अंदर रह जाए। अब क्या करेंगे, इस तरीके से डुबो करके कुकर में डाल देंगे, ढक्कन लगा देंगे और गैस पर कुकर को चढ़ा देंगे। एक सीटी फास्ट फ्लेम पर हो जाए, फिर पंद्रह से बीस मिनट तक स्लो फ्लेम पर छोले को उबलने के लिए छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर स्टीम बाहर हो गया है कुकर से, छोले को चेक कर लेते हैं। इस तरीके से दबा करके देख लीजिए तो यहाँ पर बहुत ही परफेक्ट छोले पक गए हैं, अच्छा सॉफ्ट हो गया है। अब इस मसाले के गठरी को निकाल देंगे। तो कलर भी बढ़िया आ गया और फ्लेवर भी बढ़िया आ गया। अब मसाले तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर लिया मैंने तीन टमाटर, तीन प्याज और एक इंच का टुकड़ा अदरक का। तो अदरक और प्याज मैं एक साथ पीस लूँगी और टमाटर को अलग से पीस लूँगी। अब सूखे मसाले देख लेते हैं। यहाँ पर दो चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, वन फोर्थ चम्मच तीखी लाल मिर्च या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग वन फोर्थ चम्मच हल्दी, आधी चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और लिया है आधी चम्मच अनारदाना। अब यहाँ पर ये सूखे मसाले तैयार हो गए। अब कढ़ाई में डाल लेंगे तेल। आपको सरसों का तेल पसंद है तो वो भी डाल सकते हो। लगभग 75 से 100 ग्राम तेल डाल लीजिए। तेल गर्म होने लगे तो एक चम्मच जीरा, दो तेजपत्ता और दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच हींग पाउडर। अब इन मसालों को चला देंगे और अच्छे से फूटने देंगे। इस तरीके से कलर चेंज हो जाए तो मैंने प्याज जो दिखाया उसको पीस करके रखा हुआ है, तो इस तरीके से प्याज को डाल दीजिए और इसे भून लेंगे। प्याज थोड़ा सा भून जाए, जैसे ही कलर चेंज करने लगे इसमें एक चम्मच ginger garlic paste डाल देंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेंगे। बिल्कुल इजी तरीके से मैं छोले को बनाना बता रही हूँ। इस तरीके से बनाएंगे घर के मसालों से और बहुत जल्दी छोले बन करके टेस्टी सा तैयार हो जाएगा। तो प्याज भून गया है, इसमें चीरा लगाया हुआ दो हरी मिर्च डाल देंगे और ग्रेट किया हुआ एक चम्मच अदरक डाल देंगे। अब सूखे मसाले को डाल देंगे और डाल देंगे पिसा हुआ टमाटर। आप अदरक ग्रेट करके या पीस करके इस तरीके से डालते हैं, छोले में अदरक का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, तो बाद में डालना। अदरक जल जाएगा तो हल्की सी कड़वाहट आ जाएगी छोले के अंदर, इस बात का ध्यान रखेंगे, छोले बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। यहाँ पर मसालों का कलर चेंज हो गया, मसाले भुन गए हैं, क्योंकि नॉर्मल कढ़ाई है तो थोड़ा सा चिपक रहा है मसाले। यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल लीजिए या फिर गैस का फ्लेम धीमा करके अच्छे से मसाले को भून लीजिए। अब डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, क्योंकि पहले भी नमक डाला हुआ है तो अंदाज से डालना। एक चम्मच छोले मसाले भर के डालेंगे। मुट्ठी भर कसूरी मेथी इस तरीके से मसल करके डाल दीजिए। अब डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी, आधा कप पानी डाल करके इस तरीके से मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मसाला बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। बढ़िया सी खुशबू आने लगे और कढ़ाई से मसाले छोड़ने लगे, तेल छूटने लगे तो मसाले तैयार है। अब उबले हुए छोले को पानी समेत, जो छोले के अंदर पानी थे वो सब इसमें एक साथ ही डाल दें इस तरीके से। अब मसाले के अंदर अच्छे से छोले को मिक्स कर दीजिए। यहाँ पर छोले मिक्स हो गए हैं, आप देख सकते हो कितना बढ़िया सा टेक्सचर अभी से दिख रहा है, थोड़ा सा गाढ़ा दिख रहा है मुझे। तो यहाँ पर मैं आधा गिलास इसमें पानी डाल रही हूँ, क्योंकि बनने के बाद भी जब ठंडा होता है तो थोड़ा सा जम जाता है, तो थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ढक्कन लगा देंगे और तीन से चार मिनट स्लो फ्लेम पर इसे छोड़ देंगे सेट होने के लिए।
अब ढक्कन को हटा देते हैं और एक बार चला करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो अब बिल्कुल परफेक्ट है। पानी भी इसमें जो डाला था हमने, ग्रेवी भी परफेक्ट है और छोले भी बिल्कुल परफेक्ट हो गए हैं। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और पाँच मिनट छोड़ दें। सेट होने के बाद में बढ़िया सा छोले मसाला तैयार है, एकदम परफेक्ट। ना कोई ज़्यादा मसाला ना कोई ज़्यादा मेहनत, बिल्कुल इजी तरीके से घर के मसालों से ये बन करके तैयार हो जाएगा। अब इसमें एक बढ़िया से घी का तड़का लगा देते हैं। तो एक करछी में घी गरम कर लीजिए, ऑप्शनल है, अगर पसंद ना हो मन ना हो तो स्किप भी कर सकते हो। घी जैसे ही गर्म हो जाए बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दें और लंबा लंबा चीरा लगाया हुआ या फिर ग्रेट किया हुआ अदरक का टुकड़ा डाल लें। और जैसे ही घी के अंदर इसका फ्लेवर फैल जाए छोले के ऊपर इस तरीके से डाल दें और थोड़ा सा धनिया का पत्ता इच्छा हो तो डाल लीजिए। अब छोले मसाला बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ढाबा वाले घर में ही तैयार है। तो इस वीडियो को देखते हुए अच्छी लगती है तो लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती है दूसरी रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।